अगर आपने वह नहीं देखी तो वह देख लेना अगर आपने वह नहीं देखी तो वह देख लेना वह कितना एन्वल प्रेमियम पे करेगा कब कंडिशन क्या गीवन है valued at rupes 5 lakh at the rate of 5% अगर वह 5% के हिसाब से value पे करता है कितनी value पे करनी है उसे? कितनी value पे करनी है? 5 lakh तो वह पर एन्वल यानि हर साल कितना पे करेगा हर साल कितना पे करेगा देखो बहुत ही easy है बहुत जादा easy कितना कर रहा है वह at the rate of किस हिसाब से? 5% 5% के हिसाब से वह पे कर रहा है कितने amount पे करने है उसे total? 5 lakh lakh में कितनी zeros होती है? that is 5 तो हमने लिख दिया 5 lakh कितना easy बन गया देखो? 5% of 5 lakh find out कर लेते हैं क्या आजाएगा हमारा? annual आजाएगा ये तो find out करना आते ही है percentage percentage given है यानि percentage हटाया तो नीचे क्या लिखना है? 100 of का मतलब multiply 5 lakh 2 0 से 2 0 cancel out होगी कितना आगया? अब multiplication कैसे करते हैं? क्या आप इतनी बड़ी term को ऐसे multiply करेंगे? नहीं 0 को skip कर दो 5 को 5 से multiply किया that is 25 कितनी 0 है? 3 3 0 से से पिछे चिपका दो कितना आगया? rupees 25,000 तो उसको annually premium कितना pay करना पड़ेगा? 25,000 annual premium is equal to rupees 25,000 कितना easy था? लेकिन आप लोग क्या सोचोगे? words problem है और percentage वाला chapter है ये तो हमारा बाहर है ये तो आता ही नहीं तो ऐसा बिलकुल नहीं सोचना अगर statement वाला है words problem है तो वो मुश्किल होती है बिलकुल भी मुश्किल नहीं होती है हमने अपने concept बहुत अच्छे से सीखे हैं तो let's move question number 12 the customs duty on an item is 33 is to 1 by 3 percent क्या given है 33 is to 1 by 3 percent सबसे बहले तो ये बता दो कि ये mixed form है improper form है या proper form है yes कौम सी form है ये mixed form mixed form को हमें change करना आता है कैसे change करते है mixed form को 33 is to 1 by 3 अगर लिखा होता है तो इसको improper में कैसे change करते हैं तो denominator होता है वो as it is आता है 33 को इस 33 से multiply करते हैं यानि कि 33 को 33 से multiply करेंगे we get the answer 99 जो इसको multiply करके आता है जो हमारा 99 आया उसमें ये उपर वाला numerator add कर देते हैं तो कितना हो गया 99 plus 1 100 तो यानि कि 33 is to 1 by 3 percent को हमने किसमे convert कर लिया improper form में जो क्या बन गई 100 by 3 percent is of its value what is the duty if the item is worth रुपिस 50 100 अगर item जो है वो 50 100 की है और उसके ओपर जो custom duty लगा है उस item के ओपर जो भी item by की है 33 is to 1 by 3 percent तो कितना पे करना पड़ेगा कितने की पड़ेगी वो तो क्या निकालना हमें जयानि हमें यह निकालना है according to our statement 33 is to 1 by 3 percentage of कितना है फिफ्टी वन हंड्रड येस फिफ्टी वन हंड्रड का इतना परसेंटेज निकालना है और इतना तो हमें बिल्कुल अच्छ से निकालना आता है इसको अभी अभी solve किया कितना आ गया 100 by 3 percent 100 by 3 percent of of means multiply 50 100 येस अब देखो 100 by 3 percent यह हमें इसको solve किया आया है लेकिन अभी भी percentage तो बाकी है तो इस percentage को अगर मैं हटा दू तो percentage हटाने के लिए नीचे क्या लिखना पड़ता है 100 येस इतनी बात clear हो गई 100 से 100 cancel out 3 वन्जा 3 3 वन्जा 3 2 रह गया 3 सेवन्जा 21 0 0 कितना आ गया रुपी 1700 So much easy Yes 13 Out of 3000 candidates कितने candidates है 3000 Who appeared for an examination 92% passed How many passed क्या बोला है question ने कि total जो candidate थे जिनों ने exam दिया कितने थे 3000 3000 is the total candidate who appeared for an examination ठीक है इसमें से 92% 92% पास हो गए उसने ये ने दिया कि number of students कितने पास हुए ठीक है तो कितने पास हुए 92% अब 92% पास हुए तो ये बताना हमें कितने number of candidates पास हुए ये तो percentage में गीवन है हमें number of candidates बताना है कितने candidates पास हुए बहुत इसी तो क्या करेंगे 92% निकाल लेंगे किसका 92% of 3000 92% of 3000 ये क्या हैगा पास्ड कैंडिडेट ठीक है ये पास्ड कैंडिडेट आ जाएंगे बस और कुछ नहीं करना जैसे ही समझा गया हमें ये लिख दिया डिवाइडेट बाइ परसेंटेज हटाया तो क्या आएगा निचे 100 of का मतलब multiply तो कितना आ गया 3000 as it is लिख दिया 20-0 से 20-0 cancel होगी अब क्या करेंगे किसको multiply करना है 92 को multiply करना है 30 से बट हम क्या करेंगे 92 को 3 से multiply करेंगे 326 390 27 एक जिरो थी एक जिरो लगा दी तो 2760 students pass हो गए out of 3000 candidates में से 2760 candidates are passed yes 14th a microwave a microwave is sold for rupees 7600 after allowing a discount of 5% behind its mark price ऐसा सा question हम पहले भी कर चुके है last की वीडियो में कि microwave कितने का sold किया गया कितने का बेचा गया rupees 7600 का after allowing a discount of 5% 5% discount देने के बाद ठीक है 5% discount देने के बाद find the mark price mark price निकालना जैसे हमने sweater वाला portion किया था वैसे वैसे ही है तो देखो कैसे करेंगे हम क्या माल लेते है क्या find out करना उसका mark price mark price find out करना है तो let कैसा question है कि उसके total cost find out करनी थी कि इतने discount के बाद उसको इतने पैसे दे दिये थे अगर आपने लास्ट की वीडियो देखिया तो आप correlate कर पा रहे होंगे तो हम क्या माल लेते है उसी question की तरह है कि हमारा mark price कितना है let mark price mark price कितना है 100 यह हमने let कर लिया अगर 100 उसका mark price है जो according to a question discount कितना मिला है 5% का तो 100 में से ही percentage निकालते है तो discount कितना मिल गया discount मिल गया 5 रूपेज का अब आप कहोगे question में तो लिख आ है 5 percentage है ना और यहां हम लिख रहे हैं 5 देखो भई 5% of 100 तो 5 by 100 into 100 cancel out होके कितना आया 5 ही तो आया यह तभी तो हम 500 लिखते हैं या mark price को जो भी letting करते हैं इस chapter में वो 100 let करते हैं ताकि हमारी percentage easily find out हो सके तो discount कितना मिल गया 5 अब जो cost price हो जाएगी selling price sorry selling price कितने हो जाएगी selling price after discount discount के बाद selling price कितने हो जाएगी 100 minus 5 that is rupees 95 95 is this selling price after discount so यहाँ से हमें क्या पता लगा when SP is rupees 95 जब हमारे पास जो selling price 95 है तो उसका mark price कितना था हमने कितना लेट किया rupees 100 लेट किया यानि कि अगर mark price 100 है तो उसका selling price कितना 95 अब अगर उसका selling price when selling price is कितना दे रखा हमें अपने question में 7600 येस तो उसका mark price कितना हो जाएगा देखो 95 के लिए mark price 100 1 के लिए कितना हो जाएगा 100 by 95 येस और 76,000 के लिए कितना हो जाएगा 100 by 95 into 76,000 now solve it and we get the answer rupees 8,000 इसको solve करने की बात कितना हैगा rupees 8,000 you can cut it on 5 table or 25 table whatever do you want तो कितना easy था देखो आपको ये बात पता होने चलिए जो भी let करना है 100 let कर लेंगे discount जो भी देगा वो percentage में देगा लेकिन 100 let किया तो उसके according वो normally रुपीज में आ जाएगा अब क्या लिखना है बस जो हमने लिया selling price after discount इसमें से ये minus किया यानि कि इतने की जो चीज थी और discount होके इतना आ गया तो कितना आ गया rupees 9,500 minus 5 we get the answer rupees 95 means when SP selling price is rupees 95 then mark price कितना था 100 अब अगर 95 रुपीज का selling price mark price 100 था mark price क्या होता है अगर आप कोई भी चीज लेती हो कोई भी item लेती हो उसके उपर जो हमार पस mark price MRP लिखा होता आप देखना उसके पिछे कोई भी आप खरीदोगे खाने पीने की चीजे तो 95 की value 100 तो 1 की value कम हो जाएगी कम के लिए क्या करते हैं डिवाइड निकालनी किस की है 7600 की तो यह तो 1 से जाद हो जाएगी multiply कर तो solve कर तो answer आजाएगा so much easy next is 15 second last question our football team won 8 matches out of the total number of matches they played उन्होंने जितने भी match खेले we don't know उन्होंने कितने match खेले ठीक है our football team won 8 matches football team ने कितने matches जिते 8 matches won किये हमें नी बदा total number of matches कितने थे if their win percentage was 32 अगर उनके जीतने की percentage 32 है then how many matches did they play in all तो उन्होंने total कितने matches जिते यानि कि ये 32 क्या है 8 matches उन्होंने जीते 8 matches उन्होंने जीते तो उसकी percentage जितने उन्होंने match जीते यानि 8 जीते out of total तो उसकी percentage कितनी गीवन है 32 32 percent given है देखो win percentage win percentage कितना given है 32 percent 32 percent given है total number of matches कितने आ जाएंगे total number of matches total number of matches is equal to कितने जीते उन्होंने 8 कितने में से 32 में से अब इसका percentage है उपर 100 आ जाएगा अब ये divide by divide तो आएगा है देखो 32% 32 अगर percentage अटाऊं तो नीचे 100 अब ये 32 by 100 फिर से fraction हो गया तो ये reciprocal हो गया 100 by 32 solve कर लो कितना आ जाएगा 4, 2 is a 8, 4, 8 is a 32 2, 1 is a 2, 2, 4 is a 8, 4, 1 is a 4 4, 2 is a 8, 4, 5 is a 20 कितने आ गए 25 matches थे total कितना easy देखो पता क्या किया total नीचे रखा आपके marks भी तो ऐसे हैं, for example 20 का आपका test हुआ, आपके आए 18 marks तो जितने में से आए वो total नीचे रखते हैं जितने आए वो उपर रखते हैं ऐसे ही किया, जो win percentage थी वो 32 थी और वो कितने जीते 8, है ना, तो ये percentage में था percentage हटाएगे तो नीचे 100 आएगा लेकिन, this by this reciprocal हो रहा है, तो इसलिए ऐसे कर दिया 100 उपर लेगे और इसको cancel out कर दिया, we get the answer 25, hope so clear हुआ होगा आपको, next and the last question, during a sale एक sale लगी होई है, all items are available at a discount of rupees 30%, sale लगती है discount मिलते हैं, तो 30% का discount मिल रहा है हर एक item पर, what could be the sale price of the following, अगर discount होने के बाद, आपको जो पढ़ रही है, वो चीज, cost price की तो वो थी कितने की, है ना कितने की थी, अशर्ट at rupees 960, शर्ट कितने की, 960 तो यानि कि उसके उपर कितना discount मिल गया, पहले discount निकाल लेते हैं, discount तो 30% मिला, लेकिन इसका भी तो 30% निकालना पड़ेगा, yes, जितना भी 30% आएगा, इसमें से minus कर देंगे यानि कि वो शर्ट हमें उतने की पड़ेगी तो मैं आपको solution दिखा देती हूँ, इसका एक बाद discount is equal to, discount क्या निकालेंगे 30%, 30% किसका 30% of 960, 30% किसका 960 का 30% of 30% of 960, अब percentage हटाया, percentage हटाया तो नीचे 100 of का मतलब, multiply into 960, solve कर लो ये क्या आगा, discount discount क्या आएगा, 30% of 960 that is 30 by 100 multiply 960, solve किया 0 से 0, cancel out, 0 से 0, cancel out 96 को 3 से multiply किया, 288, 288 तो हमें discount मिला selling price क्या थी, 960 960 में से कितने रुपेज का discount मिल गया, 288 तो हमें वो shirt कितने की पड़ी, 672 की, yes next is a pair of shoes marked at rupees 870, कितना price लिखा हुए shoes पर 870, 870 रुपे price लिखा हुए, discount हुआ 30% का, 30% of 870, find out कर लेंगे percentage हटाया, तो निचे 100 off का मतलब multiply, 0 से 0 cancel out, 87 को 3 से multiply करेंगे, 261 बट 870 की वो shoes थे, उसमें से जो हमें discount मिला, यानि कि 261 रुपेज, माइनस करेंगे कितना answer आएगा, 609, similarly हमारा C part हा, बहुत ही easy, जेकिट मार्ट रुपेज, 4500, एक जेकिट पर कितना price लिखा हुए, 4500, उसका 30% निकालेंगे, यानि कि 30 percentage of 4500, percentage हटाया, नीचे 100 आगया, percentage का sign हटाते हैं, तो कहा 100 आता है, नीचे, denominator में, off का मतलब multiply, solve किया, 1350 का discount हुआ, लेकिन, जितना उन्होंने price लिखा हुआ था, उसमें से वो माइनस कर देंगे, हमें वो jacket कितने की पड़ी, 3150, yes, hope so आपको ये exercise complete समझ आई होगी, फिर भी कोई problem आती है, जिस भी question में, आप comment कर सकते हो, channel को subscribe करना, video को like करना, share करना, thank you ए corporate觀 ते हाओ Organization, it 505 अज़ हो एक राव टा डिखा ने, जिस लूग्पोर is bra vari by